बोजपुरी के सुपरस्टार खेसारी लाल यादव जितना पॉपुलर अपने गानों के जरीए रहे हैं, उतना ही पॉपुलर वो विवादों के चलते भी रहे हैं इंडोस्टिक के कई कलकारों से तो कई आम लोगों से भी खेसारी का विवाद अकसर देखा जाता है एक विवाद ऐसा ही हुआ पिछले कुछ महीनों पहले जो प्रियंका पंडित के साथ देखा गया दरसल खेसारी का एक इंटर्विव आया जिसमें खेसारी खुद को इंडोस्री का तावर बताते हुए नज़र आये जिसका विरोध इंडोस्री के ही कई कलाकारों ने किया एक विरोध ऐसा ही प्रियंका पंडित ने किया जिसके बाद प्रियंका और खेसारी का विवाद उलचता ही गया प्रियंका पंडित ने खिसारी की जब इन बातों का विरोध किया तो वो सोशल मेडिया पर ट्रॉल हुने लगी खिसारी से प्रियंका का ये विवाद सोशल मीडिया तक आप पहुचा था जसके बाद दोनों ने एक दूसरे के साथ फिल्मे करने से भी मना कर दिया जब से दोनों का विवाद हुआ तब से खिसारी को तो कई सारी फिल्मों में देखा गया लेकिन प्रियंका पंडित को फिल्मों में देखना कम हो गया और प्रियंका पंडित फिल्मों में कम दिखाए देने लगी इस बीच खबर ये भी आएं कि हिसारी से विवात के बाद प्रियंका को फिल्में मिल नहीं रही है लेकिन प्रियंका पंडित को हाली में पवन सिंग ने अपनी फिल्म में वापस कमबैक करवा लिया है यानि पवन सिंग की फिल्म का उफर प्रियंका पंडित को मिल गया है जिसकी शूटिंग भी दोनों इंदिनों कर रहे हैं हाली में पवन सिंग के फिल्म जय हिन की सक्सेस पार्टी में भी प्रियंका पंडित को देखा गया है नेक्स्ट टो नाइन न्यूज भोजपुरिया की रिपोर्ट